नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर SANDEEP दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज पाचक चूर्ण और पोषक चूर्ण बना रहे हैं हम, बहुत ही शानदार वाला। तो इसमें डालने वाली चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। ए टू जेड pachan Shakti की कोई भी दिक्कत हो, ये हर तरह की दिक्कत को ठीक करेगा। चाहे दोस्तों कब्ज की दिक्कत हो, गैस हो, बदहजमी हो, खट्टे डकार आते हों या पेट साफ ना होता, दोस्तों ए टू जेड pachan Shakti से संबंधित सारी समस्याओं को ये ठीक करेगा। तो सबसे पहले दोस्तों पीपली, छोटी इलायची, ये दोस्तों जुलाब गंडी, सौंफ, काली मिर्च, बड़ी इलायची, अमरबेत, पुदीना, अजवाइन, अनारदाना, काला जीरा, छोटी हरड़, हींग, सौंठ, जीरा, नींबू का सत, सेंधा नमक, नुशादर, काला नमक। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान दें, ये सारी चीज़ें आपको 100-100 ग्राम लेनी है। इसमें से सत नींबू और जुलाब गंडी, इन दोनों चीज़ों को छोड़ के बाकी सारी चीज़ें 100-100 ग्राम ले लें। जुलाब गंडी 50 ग्राम और नींबू का सत 50 ग्राम। तो दोस्तों ये दोनों चीज़ों का आप ध्यान रखें, ये 50-50 ग्राम लेनी है। इन्हें कूट पीस के अच्छे से इसका पाउडर बना लेना है और बराबर मात्रा में इस, इसमें मिश्री डाल दें। ये दोस्तों बहुत ही शानदार स्वादिष्ट पाचक चूर्ण आपका तैयार हो जाएगा। इसे आप सुबह शाम गुनगुने पानी से खाना खाने के बाद आधे से एक चम्मच तक ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यह है धातु पौष्टिक चूर्ण। धातु पौष्टिक चूर्ण तो इसमें दोस्तों ये देखें आप, कशकाश, कहरवा, सालम पंजा और सॉरी सालम मिश्री, ये सालम पंजा और ये सिंगाड़ा, गोंद कीकर, छोटी इलायची, समुंदर सौख, गुलाब, पुदीना, सफ़ेद चंदन और गोंद कतीरा। और दोस्तों ये है शिलाजीत। शिलाजीत भी इसमें लेना। शिलाजीत यहाँ मैंने नहीं रखा है, धूप में नहीं रखा। शिलाजीत को धूप में रखेंगे तो वो पिघल जाएगा, तो शिलाजीत भी आपको लेना है। ये बराबर मात्रा में सारी चीज़ें लेके अच्छी तरह कूट पीस के कपड़ छान करके इसका पाउडर बना लें। और इसमें दोस्तों बराबर मात्रा में आपको मिश्री मिलानी है और जितनी मात्रा में ये चीज़ें ली उतनी ही मात्रा में आपको त्रिभंग भस्म, और प्रवाल भस्म। सर्दियों में प्रवाल भस्म लें और गर्मियों में प्रवाल पिष्टी। तो दोस्तों ये आपका धातु पौष्टिक चूर्ण बन गया वीर्य विकार के लिए। धात स्वपन दोष, शीघ्रपातन, शुक्राणुओं की कमी, वीर्य में गर्मी, मैदे मसाने में गर्मी, कोई भी दिक्कत हो वो इससे ख़त्म हो जाएगी। सिर्फ दोस्तों नामर्दी को छोड़ के, नामर्दी की दिक्कत इससे ठीक नहीं होगी, बाकी सारी दिक्कतें इससे ठीक हो जाएंगी। अब दोस्तों ये है शिंगरफ। तो आज हमारे स्टूडेंट कह रहे हैं कि तीस खुराकी शिंगरफ बनाएंगे, तो आज तीस खुराकी शिंगरफ बनाना सिखाएंगे। बाकी ये दो वीडियो मैंने दो चीज़ों की वीडियो अपलोड कर दी, ये दोनों फार्मूले आप बना सकते हैं, बहुत ही शानदार इनका रिजल्ट है। और बाकी आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे। धन्यवाद।